हेलो दोस्तों, वर्ल्ड कप से पहले एशिया कप होने वाला है, जो कि स्टार्ट होगा थर्टी फर्स्ट अगस्त से और सत्रह सितंबर तक चलेगा। जो इसकी राइट्स थे कि कौन एशिया कप होस्ट करेगा, वो Pakistan ने पहले बिड जीत ली थी, लेकिन इंडिया ने मना कर दिया कि हम Pakistan नहीं जाएंगे सिक्योरिटी कंसर्न्स के कारण। तो फाइनली एक hybrid model निकाला गया कि जो टोटल तेरह मैचेस होने हैं उसमें से नौ मैचेस होंगे Sri Lanka में और चार मैचेस होंगे Pakistan में। और आप ये भी जानते हैं कि दो ग्रुप बने हुए हैं, दोनों ग्रुप में ए और बी ग्रुप बना हुआ है। उसमें ए ग्रुप में तीन कंट्रीज़ को डाला गया है, इंडिया, Pakistan और Sri Lanka, और दूसरे ग्रुप में डाला गया है अफगानिस्तान, बांग्लादेश और Sri Lanka. तो देखिए जो ग्रुप बने हैं ना, तो इससे तो ऑब्वियस है कि इंडिया और Pakistan के बीच में मैचेस होंगे, और Pakistan को इससे थोड़ा नुकसान तो होगा ही क्योंकि मैक्सिमम मैचेस Sri Lanka में होंगे। और इंडिया Pakistan को मैच देखने के लिए इंडियंस और पाकिस्तानीज जाएंगे Sri Lanka में देखने, तो उनका टूरिज़्म भी थोड़ा बूस्ट होगा और इकॉनमी भी थोड़ी बूस्ट होगी। तो एक प्रकार से Sri Lanka को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो गया है। इसमें आप क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching this video.